एक समय की बात है एक गरीब लगडी काटने वाला था वह अपनी पतनी बेटी और बेटे के साथ रहता था हैंसल और ग्रेटल उसके बेटी और बेटे का नाम था टाइमस वर वैरी हार्ड समय बहुत ही कठिन था एंड देयर कम अडे एक दिन ऐसा आया वैंड देयर वाज नथिंग तो इट जब उनके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं था लगडी काटने वाले के पास कोई भी उपाय नहीं था वो अपने बच्चों को जंगल की तरफ ले गया इन होप तैट अ रिच नोबल मैन आउट हंटिंग उड फाइंड देम इस आसा में कि कोई भी वहाँ पर अमीर व्यक्ति आएगा सिकार करने के लिए और वो उससे कुछ ले लेंगे या कुछ उसे दे देंगे जब वो बहुत दूर चले गए लगड़ी काटने वाले ने थोड़ी से आग चलाई और उसके दोनों बच्चे वहाँ पर लेटे और सो गए देन ही वेंट अवे तब वो वहाँ से चला गया नाइट हैड फॉलन वैन हैंजल और ग्रेटल अवे बहुत ही राथ हो चुकी थी हैंजल और ग्रेटर उठ चुके थे टियर्स रोल्ड डाउन फॉम दियर इयर्स उनकी आखों से आसू गिर रहे थे वे जानते थे कि इस रात के अंधेरे में वो अपने घर का रास्ता नहीं खोच पाएंगे अगली सुबह वह बहुत ही दूर चले गए हैंजल और ग्रेटल ग्रेटल एक छोटे से घर के पास पहुचे जो कि बहुत सुन्दर था उन्होंने देखा कि जो घर का च्छत है वो चॉकलेट से बना हुआ था और जो उसकी दिवारे थी वो ब्रेट की बनी हुई थी और खिड़कियां सुगर की बनी हुई थी सफेद सुगर की बाई नाव हैंजल और ग्रेटल वर वेरी हंगरे इंडिग हाला कि वो दोनों बहुत ही भूके थे इसलिए उन्होंने उस ब्रेट के टुकड़े को तोड़ा उसी समय एक ओल्ड वोमेन तरवाजे के सामने आते हुई दिखाई दी उसने उन दोनों को खाना और रहने के लिए जगा दिया हैंजल और ग्रेटल वो नहीं जानते थे लेकिन वो उसने हैंजल को एक पिंजड़े में कैद कर लिया वो उसे खाना चाते थे और ग्रेटल को उस घर के सारे काम करने के लिए कहा इच मॉर्निग दो विच उड़ फिल हैंजल फिंगर तो सी इफ ही वास गेटिंग एन फैटर वो प्रतेक सुवा हैंजल को और उसके उगलियों को देखती थी कि वो मोटा हो रहा है या नहीं बिंग वेरी सॉड़ साइटिड दो विच कुड नॉट सी हैंजल होल्डिंग आउट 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 बोन फोर हर तो फिल नॉट हिस फिंगर ज्यादा समय ना होने के कारण चुडाल हैंजल को थोड़े समय के लिए देखती थी और वो उसके फिंगर को देखती थी वो सोस्ती थी कि ये अभी तक इतना पतलग क्यों है अट लास्ट दो विच लॉस्ट पैसेंस लास्ट में विच बहुत ही उग्र हो गई यानि कि गुस्से में आ गई मूटा हो या पतला अब उसे हैंजल को खाना चाहिए उसने अपने आप से कहा और ग्रेटल को कहा कि आग जलाओ और उस पे बड़ा सा बरतन पानी के साथ रखो ग्रेटल आस्क दो विच तो टेस्ट इफ दो वाटर वास होट इनफ ग्रेटल ने वैसा ही किया और फिर उसने कहा चूडल से कि आप पानी को टेस्ट करें कि ये ज़्यादा गरम है या नहीं और जैसे ही चूडल उस पानी को टेस्ट करने गई ग्रेटल ने उसे उस पानी के अंदर धकेल दिया हैंजल वाज रिक्यूस्ट एंड सून दे वर सेफटी बैक होम हैंजल को जल्दी उसने वहाँ से बचाया और जल्दी वो वापस घर चले गए और वो वहाँ से उस घर के खजाने के साथ जंगल से वापस गये इस चीज के साथ निश्य करते हुए कि अब वो वहाँ दुबारा कभी नहीं आएंगे और वो दोनों सेफटी से अपने घर चले गए